नमस्कार दोस्तो मैं हर्यों मियादाव आपका एक वार फिर से स्वागत करता हूँ अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तो इस चैनल पर आपको इंग्लिश से रिलेटेट काफी अच्छा अच्छा कंटेट देखने को मिलेगा आप जो वीडियोज प्रिविएस वीडियोज देखेंगे तो उनमें आप देखेंगे कि वुकेब को पढ़ने का यह बहुत ही लाजवाब तरीका है मतलब जो वुकेब आप पढ़ते हैं रटते हैं उसको बहुत आसानी से कर सकते हैं यह स्पेशल वीडियो मैंने इसलिए बनाई है ताकि मैं आपको एक छोटी सी इन्फोरमेशन दे सकूँ और इन्फोरमेशन यह है कि आज से मैं आपके लिए एक पूरा कंप्लीट स्लेवस डिजाइन कर रहा हूँ इस पूरे स्लेवस में सबसे पहले मैं आपको आर्टिकल यानि की ग्रेमर कंप्लीट कराऊंगा उसके बाद बुक एपोशन और थर्ड वन इस कॉंप्रिहेंशन जिसमें आपको सबसे अधा प्राब्लम होती है तो दोस्तो हम रोजाना इसमें तीम से चार मिट की कुछ वीडियो देखेंगे उन वीडियो में हम आर्टिकल के मोस्ट इंपोर्टेंट कंटेंट रहेगा या तो कंटेंट देख लीजिए या फिर मैं आपको रूल्स बाइज इसमें कंप्लीट कराऊंगा तो आप पूरा का पूरा रूल्स बाइज आर्टिकल, नाउन, प्रोनाउन, एड्जेक्टिव, पूरा का पूरा स्लेवस रूल बाइज देखेंगे तो चलिए सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ यह इंफॉर्मेशन है इंगलिस के स्लेवस के बारे में है आपको डेली पैकेज मिलेगा, यह तीन-तीन मिनिट की वीडियोज रहेंगी बहुत छोटी-छोटी वीडियोज रहेंगी आप जैसी सुब़र सोकर उठें, नौ बज़े आपको वीडियोज मिल जाएगी आप तीन मिनिट निकाल कर बस वीडियोज को देख लीजेगा जब भी आपको टाइम मिले तब देख लीजेगा कहीं बैठे हों, फ्री हों, वहाँ देख लीजेगा तीन मिनिट के अंदर आपका वो कंसेप्ट आपके हाथ में रहेगा ठीक है दोस्तो, दूसरी बात, complete syllabus रहेगा हाला कि मुझे टाइम लगेगा syllabus कवर कराने में लेकिन ये syllabus मैं आपको चार से पांच महिने के बीच में कवर करा दूँगा और ये पूरा का पूरा syllabus रहेगा या फिर आप चाहे Navy दो या Air Force exam दो या फिर SSC का कोई भी exam दो आप सब के लिए इसके लिए eligible हो जाओगे थार्ड इसमें vocab और idioms का रहेगा दोस्तो, vocabs और idioms ये बहुँ जादा important है इनको हमें साथ-साथ लर्ण करना पड़ेगा तो इसलिए मैंने पहले से ही कुछ वीडियोज बना चुका हूँ आप चैनल पर देखिएगा, कुछ वीडियोज आपको मिल जाएंगी उन वीडियोज के अलावा, मैं बीच-वीच में कई बार और वीडियोज की वीडियोज की वीडियोज आपके लिए बनाता रहूँगा आपने कवर कीजिएगा दोस्तों ये बार बैच नेवी एयर फोर्स के लिए बहुत जादा फूटफुल रहेगा आप नेवी की तयारी घर बैटके बहुत अच्छे से कर सकते हैं वलकि मैं कहूंगा कि आपने एक बार अगर इंगलेस अच्छे से पढ़ ली हाला कि नेवी एयर फोर्स में बहुत हलकी लेवल का इंगलेस कुछा जाता है लेकिन अगर आपने इंगलेस को फूरी तरह से एसेंस ले लिया तो आप SSC के भी कोई भी एक्जाम बाद में अपियर कर सकते हैं उनके लिए गो थूरू हो सकते हैं तो चली दोस्तो आपको समय में आया होगा कि किस तरह से हम अपने सिलेबस को डिजाइन करने वाले हैं यह इंफॉर्मिशन की वीडियो रहेगी मैं चाहूँगा कि आप सभी इस वीडियो को लाइक करें पढ़ें इन से जितना ग्यान आप ले सकते हो वो ग्यान लीजिएगा मैं आपके लिए इस तरह की वीडियो बनाता रहूँगा डेली चली दोस्तो तो फिर मिलते हैं हम अपनी पहली वीडियो में जो की हमारी आर्टिकल के रहेगी इसके साथ हम मिलते हैं अपनी पहली वीडियो